हे गाईज वालकम बैक तो माई चैनल मैं हूँ सिलकी और आप देख रहे हो सिलकी ब्यूटी तो आज आपके सिलकी आपके बैक पेंट बॉड़ी पेंट या आपके जोइन्स पेंट को मिंटो में ही ठीक करने वाली है क्योंकि ये जो चीज आप देख रहे हो ना गाईज ये इतनी जादा powerful है जिसे आप use करोगे ना मेरे बताये हुए तरीके से use करोगे तो आपके body में बहुत जादा दर्द है या आपके घर में किनी को भी जो बहुत जादा बुजर्ग हो या किसी को भी अगर ये problem बहुत जादा है ना तो इस video के बाद वो problem बिलकुल दूर होने वा फूल की ये फल होती है तो आपके यहां पर इसे किस नाम से जानते हैं प्लीज मुझे comments में करकर जरूर बताए तो ये धतुरे के फूल के जो ये बीच है ना मैंने इतने सारे लिए है actually मैंने इसे मेरे गाउं से मंगवाया हुआ है मेरे घर पे मेरी दादी इसे बहुत जा करना है तो गाइस वीडियो काफी जाद इंफर्मेटिव होने वाली है तो प्लीज वीडियो को बिल्कुल में स्किप ना करें वरना आप इस रेमेडिय को अच्छे से समझ नहीं पाऊगे तो सबसे पहले आपको मैंने जो दिखाया वह फल बिल्कुल फ्रेश थी उसे आप को करना क्या है आप उसे दो दिनों तक धूप में ऐसे रखोगे तो आप देख सकते हो मैंने धूप में इसे रखा जिसे यह थोड़ी ड्राय हो गई है अब मैं इसके सीट्स को इसमें से निकाल ले रही हूं जब यह अच्छी से ड्राय हो जाती है ना तो बहुत इजी ले इसके सीट्स अपने आप से यह बाहर निकल जाते हैं पर आप इसे थोड़ी सी सावधानी के साथ यूज़ करें क्योंकि एक पोईजन भी है तो प्लीज आप इसे बच्चों से तो बिलकुल ही दूर रखें तो आपको यहां पर दो फल लेने हैं यह धतुरे के फल को और उ कर लें चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंट फ्रेंस एंड फैमिली के साथ जरूर शेयर करें तो नेक्स्ट अभी आपको किचन में जाना है मैं आ गई हो मेरे किचन में और यहां पर मैंने एक ऐसे बरतन का यूज करा है जिसे मैं के लिए आप मस्टर्ड ओयल लोगे अगर आप मस्टर्ड ओयल स्किप करना चाहते हो तो उसके जगा आप तिल के तिल का भी इस्तिमाल कर सकते हो तो आपको यहां पर मस्टर्ड ओयल को बहुत लो फ्लेम में पकाना है यहां जो भी रेविडी बनने वाली है ना गाइज इ यहाँ पर पांच कर लिया लसन के लिया हैं आपको यह पर गालिक लेना है मेर्ड़ झालना नहीं है आप बिलकुल ऐसे ही यूस्च करने वाले हो। मैं आपको बताऊंगी आगे कि मैंने यहाँ पर इसे ऐसी क्यूं यूसद के यह है तो गाइस इन सारी चीजों को ऑप को बहुत ही low flame पे ही पकाना है जब आपको बहुत जादा घुटनों में दर्ध होती हो या आपके shoulders pain हो या आपके back में बहुत जादा दर्ध है तो आप इस oil को ज़रूर इस्तिमाल करोगे next जो चीज़ मैं यहाँ पे ली हूँ या यह है fanigric seeds जिसे हम मेथी दाना कहते हैं तो मेथी यह सारी चीज़े आपके body में क्या जादू करने वाली है जब आप एक बारी इसे use करोगे न और आप मुझे तो आके thank you जरूर बोलने वाले हो और आप जिनसे भी यह share करोगे न वो भी आपको thank you जरूर बोलने वाले हैं क्योंकि यह ना बहुत जादा powerful oil बनने वाली है और next मैंने यहाँ पर जो लिया है वो है धतुरे के फल की बीज जो हमने पहले निकाला था ना start में यह वही सारे seeds हैं और आपको मैं बार बार बता दे रही हूं यह चीज़े आप जिस बोल या plates में यूज करो ना वो चीज आप फिर नेक्स्ट यूज ना करोगे और अगर करे भी तो उसे अच्छे से clean कर लोगे तो मैंने यहाँ पर धतुले के seeds को भी oil में डाल दिया है mustard oil में जिसे मैं बहुत ही low flame पे पका रही हूं actually यह oil बनाने में आपको time लगने है पर एक बारिया बना लोगे तो आप one month to three months तक easily use कर सकते हो और next जो मैं यहाँ पर डाल रही हूं यह है अजवाइन जो हम खाने में यूज करते हैं बिलकुल यह अजवाइन ही है तो इसी भी मैंने यहाँ पर one spoon जितनी ली है और इन सारी चीजों को आप बहुत अच्छे से low flame पे पकाओगे मैंने तो वीडियो काफी जादा लंबी हो जाती तो मैंने थोड़ी सी यहाँ इसे skip कर दी गई हूं तो आप इसे बहुत ही patience के साथ बहुत ही low flame पे पकाओगे गाइस और इसे आपको जलाना बिलकुल नहीं है आपको बस इसे पकाना है धतुरे की जो यह फल लसन लिया है लसन की तासीर भी गर्म होती है फैनिगरिक की भी गर्म होती है और अजवाइन की तासीर भी गर्म होती है तो आप खुद सोचो जब आप इन सारी चीजों को जिनकी तासीर गर्म है और आप अपने body pain पे इसे मालिश करोगे mustard oil तो एक best oil होती है मालिश के तो आप इस oil को बिल्कुल धंडा कर लोगे अब आप सोचोगे कि सिलके next अभी क्या बताना है इसे तो हमें बस strain आउट करना है तो ऐसा बिल्कुल भी ना करें यहां पे हमें इस oil को strain नहीं करना है जो चीज़ें हमने यहां पर इसमें oil में डाली थी ना वो उन सारी चीज़ों को आपको साथ में ही बहुत अच्छे से थंडे करके आप एक glass की jar में इसे transfer कर लोगे और यह सारी चीज़ों की goodness इस oil में आती रहेगी इस चीज़ को आप अपने body पर अच्छे से मालिश करें 10 मिनट तक मालिश करें अपने family में जिन्हें पेन हो उन्हें मालिश करें उनके दर्द बहुत ही जल्दी एक ही बार में यूज कर बहुत ही fast ही relief मिलने वाली उन्हें